हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका हमारे एएस coaching center में। आज हम home science के फोर्टी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए हैं और ये हर एक एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे आप home science की जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, ये आप सबके लिए है। बहुत जल्द यूट्यूब पे आप सबके लिए एक हज़ार क्वेश्चन लाने की कोशिश की जा रही है एक ही वीडियो में। आप सब अपना साथ हमारे साथ बनाए रखिए। आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है, तो आप सब मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाती रहूँ। हम आते हैं अपने क्वेश्चन पे। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, आज मैंने चार ऑप्शन नहीं लाया है, बस क्वेश्चन और आंसर लाया है, और जो हज़ार क्वेश्चन आएँगे वो भी ऐसे ही आएँगे, क्वेश्चन और आंसर, ताकि आप एक कम समय में ज़्यादा क्वेश्चन देख ले, क्योंकि बहुत लोगों का एग्ज़ाम अभी पास में है। जैसे कि लैब असिस्टेंट वालों का देख ले या फिर matric Inter वालों का देख ले, तो ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है। जो भी जिस भी सब, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है home science से, सबके लिए है। तो पहला क्वेश्चन है कि शुद्ध तरल आहार नहीं है, तो चाय को शुद्ध तरल आहार हम नहीं बोल सकते। डिब्बा बंद जैम या जेली पर चिन्ह लगा रहता है, किसका लगा रहता है? तो वो है एफपीओ का। एस्बेस्टस रेशा है, एस्बेस्टस कैसा रेशा है? तो यह एक प्राकृतिक खनिज रेशा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि उल्टा टाका को कहते हैं, उल्टा टाका किसे कहते हैं? तो पर्ल टाका को उल्टा टाका कहते हैं। आंतों की भीति से उत्पन्न होने वाले हार्मोन को कहते हैं, तो आंतों की भीति से उत्पन्न होने वाले हार्मोन को कोलिसिस्टोकाइनिन कहते हैं। स्काउरिंग का प्रयोग होता है, ये इस बार TGT में पूछा गया था। जो भी क्वेश्चन मैं हज़ार वाले वीडियो में इंक्लूड करूँगी या फिर जो इस वीडियो में इंक्लूड है या इससे पहले है, वो सब बहुत ही इंपॉर्टेंट और चुने हुए क्वेश्चन लाए गए हैं। स्काउरिंग का प्रयोग होता है, उनमें होता है, और ढाका के मलमल का निर्माण होता है, सूती रेशों से ढाका के मलमल का निर्माण किया जाता है। नेक्स्ट है एस्बेस्टस रेशा प्राकृतिक खनिज रेशा को कहते हैं, उल्टा टाका पर्ल टाका को कहते हैं। आंतों की भीति से उत्पन्न होने वाले हार्मोन को क्या कहते हैं? तो कोलिसिस्टोकाइनिन कहते हैं। स्काउरिंग का प्रयोग किसमें होता है? तो वो होता है उनमें। ढाका के मलमल का निर्माण होता है, ढाका के मलमल का निर्माण किस रेशे में होता है? तो वो है सूती रेशों में। बाल विकास के विभिन्न पहलू हैं, कौन-कौन से पहलू हैं? तो देख लेते हैं, शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास और भाषा विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल विकास के विभिन्न पहलू हैं शारीरिक विकास, गत्यात्मक विकास एवं भाषा विकास। नाइन नंबर क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत संपर्क, पारस्परिक सद्भाव एवं मैत्री बढ़ाने की दृष्टि से कौन सी विधि अत्यंत लाभकारी है? तो व्यक्तिगत संपर्क और पारस्परिक सद्भाव बढ़ाने के लिए फॉर्म एवं घर पे भेंट करना सर्वाधिक लाभकारी है। कई बार आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि व्यक्ति फॉर्म पे भेंट करना किस संदर्भ में आएगा, तो वो है व्यक्तिगत संदर्भ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जैविक मूल्य का प्रयोग किसकी गुणवत्ता माप के लिए होता है? तो जैविक मूल्य का प्रयोग किसकी गुणवत्ता माप के लिए होता है? तो वो है प्रोटीन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बच्चों में रिकेट्स होने की संभावना बढ़ जाती है किस विटामिन के नहीं मिलने पे? तो विटामिन डी की। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिकेट्स नामक बीमारी होती है। और वयस्कों और वृद्धों में कौन सी बीमारी होती है, आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं, नहीं तो आगे वीडियो में उसका जवाब है। नेक्स्ट है, एक वयस्क में प्रतिदिन कैल्शियम की कितनी मात्रा की आवश्यकता होती है? तो वो होती है 500 ग्राम। नेक्स्ट देखते हैं, अगर कोई क्वेश्चन रिपीट हो रहा है तो रिपीट करने के पीछे यही उद्देश्य है कि हम किसी एक क्वेश्चन को एक बार बार देखते हैं या सुनते हैं तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं फिट हो जाता है और एग्ज़ाम में जब वो आता है तो हम उसे अच्छे से टिक कर ले जाते हैं। कई बार क्या होता है कि हम किसी का वीडियो एक बार तो देख लेते हैं पर दोबारा नहीं देखते, ये सोच के कि हो गया देख लिए एक बार क्या है इसमें देख लिए, लेकिन नहीं, किसी भी अच्छी अगर वीडियो कोई लगे आपको लगे हेल्पफुल है तो उसे दो से तीन बार आप देखिए, आप देखिए आपको बेनिफिट पक्का होगा। तो टेन नंबर क्वेश्चन है कि जैविक मूल्य का प्रयोग किसकी गुणवत्ता के माप के लिए होता है? तो वो है प्रोटीन। बच्चों में रिकेट्स होने की संभावना बढ़ जाती है किस विटामिन के नहीं मिलने पे? तो वो है विटामिन डी की। एक वयस्क में प्रतिदिन कैल्शियम की कितनी मात्रा की आवश्यकता होती है? तो वो है 500 ग्राम। दांतों में सड़न से बचाव हेतु सप्लाई वाटर में क्या मिलाया जाता है? तो वो है फ्लोरीन। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, हो सकता है नेक्स्ट एग्जाम में पूछा जाए। तो दांतों में सड़न से बचाव हेतु सप्लाई वाटर में क्या मिलाया जाता है? तो फ्लोरीन।
नेक्स्ट देखते हैं, पॉलिस्टर रेशे होते हैं। पॉलिस्टर रेशे कैसे होते हैं? तो लंबी कड़ी वाले कड़ी वाले पॉलीमर। संश्लेषित रेशे डेक्रॉन को इंग्लैंड में क्या कहा जाता है? तो पॉलिस्टर कहा जाता है। ये भी इम्पोर्टेंट है। पॉलिस्टर रेशे को लंबी कड़ी वाले पॉलीमर कहते हैं और संश्लेषित रेशे डेक्रॉन को इंग्लैंड में पॉलिस्टर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि डेक्रॉन के रेशे पर सूक्ष्मदर्शी से देखने पर कैसे दिखते हैं? डेक्रॉन के रेशे को सूक्ष्मदर्शी से देखने पर कैसा दिखता है? तो वो कांच के सीधी छड़ की तरह दिखता है। डेक्रॉन के रेशे को अगर हम सूक्ष्मदर्शी से देखते हैं तो वो कांच की सीधी सीढ़ी सीधी छड़ के जैसा दिखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि डेक्रॉन के रेशे में आर्द्रता, प्रतिधारण क्षमता एवं अवशोषकता का अभाव रहता है। डेक्रॉन के रेशे में आर्द्रता, प्रतिधारण क्षमता एवं अवशोषकता का अभाव रहता है। डेक्रॉन के रेशे ताप का सुचालक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन अच्छी लग रही हो, वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी पड़ती है। डेक्रॉन के रेशे ताप के सुचालक होते हैं। बेंजीन रिंग पाए जाते हैं डेक्रॉन के रेशे में। कैलेंडरिंग परिसज्जा से डेक्रॉन के रेशे चिकने हो जाते हैं, वह गाढ़े गा, और, सॉरी कैलेंडरिंग परिसज्जा से डेक्रॉन के रेशे चिकने हो जाते हैं, वह गांठें कम हो जाती हैं। ट्वेंटी वन नंबर है, वाश एंड वियर वस्त्र निर्मित होता है, किससे होता है? तो वो है टेरिलीन एवं सूती रेशों से। नेक्स्ट है, ऊन का उत्तम अनुकल्प है। ऊन का उत्तम अनुकल्प क्या है? तो वो है ऑर्लॉन। एस्बेस्टस की सूक्ष्मदर्शी रचना कैसी होती है? तो वो होती है सीधे, लंबे एवं सुई के आकार के जैसा। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट देखते हैं, ऊन का उत्तम अनुकल्प ऑर्लॉन को बोलते हैं। एस्बेस्टस की सूक्ष्मदर्शी रचना सीधे, लंबे और सुई के आकार के जैसा होता है। पॉलिस्टर के रेशे घुलनशील होते हैं मेटाक्रेसोल में। पॉलिस्टर के रेशे घुलनशील होते हैं मेटाक्रेसोल में। कृत्रिम रेशा रेशम किसे कहते हैं? रेयॉन को। रेयॉन को हम कृत्रिम रेशम कहते हैं। ताप सुनम्य पॉलीमर रचना से निर्मित होते हैं, इन्हें कहा जाता है कृत्रिम रेशा। जो रेशा ताप सुनम्य पॉलीमर रसायन से निर्मित होता है उसे कृत्रिम रेशा कहते हैं। सबसे पहले नायलॉन के रेशे का निर्माण कैरोथस ने किया था। नेक्स्ट देख लेते हैं, नायलॉन के धागे की बारीकी का मूल्यांकन किया जाता है तो किसमें किया जाता है? तो डेनियर में। नायलॉन के अनुप्रस्थ काट का, काट को सूक्ष्मदर्शी से देखने पर गोल, छोटे एवं चित्तीदार दिखाई देते हैं। नायलॉन का धागा अत्यधिक मजबूत होता है। इसकी यह मजबूती हाइड्रोजन हाइड्रोजन बॉन्ड एवं अणु के मजबूती के कारण होता है। अगर एग्जाम में ये पूछे कि नायलॉन के धागे के मजबूती का कारण है क्यों, तो वो है हाइड्रोजन बॉन्ड एवं अणु के मजबूती के कारण नायलॉन का धागा मजबूत होता है। शुद्ध नायलॉन से निर्मित वस्त्र क्या कहलाते हैं? तो वो कहलाते हैं शत प्रतिशत नायलॉन के वस्त्र। नायलॉन का सर्वप्रथम खोज हुआ था अमेरिका में। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नायलॉन का सर्वप्रथम खोज अमेरिका में हुआ था। नेक्स्ट देखते हैं, नायलॉन का निर्माण के लिए उपयुक्त है तो वो है 66 पॉलीमर। यहाँ पे ये कट हो गया है, लेकिन यहाँ 66 पॉलीमर होगा। नायलॉन निर्माण के लिए उपयुक्त है 66 पॉलीमर। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे है ही इंक्लूड हो गया है। नायलॉन की सर्वप्रथम खोज अमेरिका में हुई थी। नायलॉन के निर्माण के लिए उपयुक्त है 66 पॉलीमर। पॉलीअमाइड रेशे है, पॉलीअमाइड रेशे कौन से हैं? तो नायलॉन के रेशे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हेक्सा मिथाइल डाई अमाइन और एडिपिक एसिड के पॉलीमर को क्या कहते हैं? तो नायलॉन कहते हैं। रेयॉन की खोज हुई थी 19वीं शताब्दी में, रेयॉन की खोज हुई थी। कृत्रिम रेशम कहते हैं, कृत्रिम रेशम किसे कहते हैं? तो रेयॉन को कहते हैं। रेयॉन का शाब्दिक अर्थ है सूर्य की किरणों का परावर्तन। नेक्स्ट देख लेते हैं, कृत्रिम रेशम रेयॉन को कहते हैं। रेयॉन का शाब्दिक अर्थ है सूर्य की किरणों का परावर्तन। नेक्स्ट है, नाइट्रोसेलुलोज विधि से सर्वप्रथम रेयॉन का निर्माण किया था। नाइट्रोसेलुलोज विधि से सर्वप्रथम रेयॉन का निर्माण किसने किया था? तो काउंट हिलेरी डी चाटोनेट ने। इन्हें रेयॉन का पिता कहा जाता है। और forty number and last question है हमारे वीडियो का, कुप्रामोनियम विधि द्वारा रेयॉन निर्माण में रुई की पट्टियों रुई की पट्टियों रुई की पट्टियों को सोडा ऐश तथा सोडियम हाइड्रोक्लो हाइड्रोक्साइड के साथ उबाल कर ब्लीच कराया जाता है। तो किससे कराया जाता है? तो क्लोरीन से। कुप्रामोनियम विधि द्वारा रेयॉन निर्माण में रुई की पट्टियों को सोडा ऐश तथा सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ उबाल कर ब्लीच कराया जाता है, तो वो है क्लोरीन से। वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है, तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाती रहूँ। बहुत जल्द मैं कोशिश कर रही हूँ कि आपके लिए हज़ार क्वेश्चन का वीडियो लाऊं। इसके लिए मुझे आपके साथ की ज़रूरत है, तो अपना साथ मेरे साथ बनाए रहिए। Thanks for watching.